हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल cook with Mithlesh में। तो दोस्तों, सावन का पर्व चल रहा है और कहा जाता है कि शिव जी को kheer बहुत ज्यादा पसंद थी। आज वही kheer हम बनाएंगे सिर्फ 10 मिनट में। 10 मिनट में एकदम मलाईदार और रबड़ीदार kheer हमारी बनकर के तैयार होगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि रेसिपी में कोई कमी है या वीडियो में कोई कमी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो आइए शुरू करते हैं kheer की रेसिपी। आज हम बनाने जा रहे हैं kheer. kheer बनाने के लिए मैंने टुकड़े चावल का इस्तेमाल किया है और इसको 40 मिनट पहले 3 से 4 बार मैंने अच्छे से धो लिया और इसको भिगो के रख दिया है। भिगोने के बाद मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया। पानी निकालने के बाद हमें क्या करना है, हमें इसको हाथ से अच्छे से इस तरीके से रगड़ लेना है। इस तरीके से रगड़ने से एक तो kheer हमारी बिल्कुल मलाईदार बनेगी और दूसरा बनने में भी बहुत कम समय लगेगा। सिर्फ 10 मिनट में ही हमारी kheer बन करके तैयार हो जाएगी। चावल हमारे तैयार है। kheer बनाने के लिए मैंने 1 लीटर दूध का इस्तेमाल किया। ये फुल क्रीम दूध है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रखेंगे कढ़ाई। इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून देसी घी। सबसे पहले हम अपने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। इसमें मैंने लिया काजू, बादाम, किशमिश, पिस्ता और ये बादाम की कुछ कतरन। घी हमारा गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे काजू, बादाम। मैं किशमिश को रोस्ट नहीं कर रही हूँ और ना ही मैं पिस्ते को रोस्ट कर रही हूँ। सिर्फ काजू और बादाम को ही मैं रोस्ट कर रही हूँ। काजू और बादाम हमारे रोस्ट हो गए, इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। अब इसे बचे हुए घी का हमें क्या करना है, अब बचे हुए घी में हमें अपने चावल डालने और इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेना। मैंने इसमें सारे चावल नहीं डाले, ये मैंने 1 चम्मच चावल बचा लिए हैं। इसको हम मिक्सी जार में डालेंगे। 2 से 3 मिनट के लिए हम घी में चावल को अच्छे से भूनेंगे। इस तरह kheer बनाने से kheer हमारी बहुत टेस्टी बनेगी और जल्दी भी बनकर के तैयार होगी। अब ये देखिए, 1 चम्मच चावल जो हमने बचा करके रखे थे उसको हम मिक्सी जार में डालेंगे। इसमें मैं डाली थोड़े से काजू के टुकड़े और 2 फ्राई किए हुए बादाम। इसको डालने से इसका टेस्ट बहुत ज्यादा अच्छा आएगा। इसका हम एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। चावल को भूनते हुए 2 मिनट का समय हो गया। इसमें हम डालेंगे दूध और उबाल आने तक इसे चलाते हुए हमें इसे पकाना है। इसमें से थोड़ा सा दूध हम निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने 1 चम्मच दूध निकाल लिया। इसमें हम डालेंगे केसर के धागे। देखिए, kheer में हमारे उबाल आ गया। उबाल आने में सिर्फ 2 से 3 मिनट का ही समय लगा है और इतने में ही हमारे चावल गल के बिल्कुल तैयार हो गए। देखिए, चावल एकदम गल गया है। इसमें डालेंगे हम ये चावल का और काजू का बना हुआ पेस्ट। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट तैयार कर लिया था। इसे डालने से एक तो इसमें गाढ़ापन आ जाएगा और kheer हमारी ऐसी लगेगी जैसे रबड़ी, लगेगा ही नहीं कि हमने इसे चावल से बना के तैयार किया है। ये kheer खाने में इतनी टेस्टी लगेगी, ऐसा लगेगा कि हम रबड़ी खा रहे हो। देखो, इस पेस्ट को डालते ही हमारी kheer एकदम से कितनी गाढ़ी हो गई है। इसमें डालेंगे आधा कटोरी चीनी। मैंने जिस कटोरी से चावल को नापा था उसी कटोरी से मैं चीनी डाल रही हूँ। मैं इसमें आधा कटोरी चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें एक कटोरी चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस 4 से 5 मिनट में ही हमारी kheer बन करके तैयार हो जाएगी। इसमें हम डालेंगे केसर वाला दूध। देखिए, kheer हमारी अच्छे से पक करके तैयार हो गई, बिल्कुल गाढ़ी हो गई है, जैसे एकदम रबड़ी होती है। इसमें हम डालेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स, थोड़ा सा डालेंगे इलायची पाउडर। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गुलाब जल भी डाल सकते हैं, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी लगती है। बस 1 मिनट के लिए इसको और पकाएंगे और गैस को बंद कर देंगे। kheer को पकते हुए 1 मिनट का समय हो गया, गैस को बंद कर देंगे। 2 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो kheer हमारी ठंडी हो गई है थोड़ा सा, इसको हम सर्व करेंगे। कैसी एकदम मलाईदार kheer हमारी बन करके तैयार हुई है। कोई कह ही नहीं सकता कि इस kheer को हमने चावल से बनाया है। और ये खाने में इतनी टेस्टी लगती है कि आप जिसको भी देंगे वो बार बार मांग करके खाएगा। 10 मिनट में kheer बनाने का सबसे आसान तरीका है ये। तो देखिए, एकदम मज़ेदार और मलाईदार अब kheer हमारी बन करके तैयार हो गई है। इसको बनाने में सिर्फ 10 मिनट का ही समय लगा। कोई कह सकता है हमने इसे 10 मिनट में बना के तैयार किया है, लेकिन हाँ, हमने इसे 10 मिनट में ही बना के तैयार किया। बहुत ही जल्दी बनने वाली ये kheer है। अब अचानक घर पे कोई मेहमान आ जाए या कोई फेस्टिवल हो तो आप इसको झटपट बना करके तैयार कर सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैंने इसको केसर के दूध के साथ सर्व किया है। आप इसको कैसे भी सर्व कर सकते हैं। रेसिपी अगर पसंद आए तो एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ऐसी ही आसान और टेस्टी रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye.